हम कविवर मतिराम को पढ़ रहे हैं और अगला जो पद है वह युद्धवीर से चयनित अंश से लिया गया है। देखिए, सत्ता को सपूत राव संगर को सिंह सोहे, जैतवार जगत करेरी किरवान को, कहे मतिराम अवलंब राजे धर्म को, महोदधि मरजाद मेरु परिमाण को, कीर्ति की कौमुदी सुछाई छिति छोरनी लौ, विमल कलानिधि है कुल चहुआन को, दानी कलपद्रुम सुजान मणि भाव सिंह, भानु भूमि तल को दीवान हिंदुवान को। प्रस्तुत पद में जो राजा भाव सिंह हैं उनके युद्धवीर व मर्यादा रक्षक रूप के बारे में बताया गया है और बताया गया है कि किस प्रकार वे अपने साम्राज्य की सुरक्षा करने में सक्षम हैं और कोई भी उनके सामने युद्ध करने में हिचकिचाता है। सत्ता को सपूत राव संगर को सिंह सोहे। जो राजा भाव सिंह है वे अपने शासन के, सत्ता के सुपुत्र हैं, अर्थात अपने शासन की रक्षा करने वाले ऐसे सुपुत्र हैं कि उसके लिए, उसके आन बान शान की मर्यादा की रक्षा के लिए वे अपने प्राण भी न्यौछावर करने को सदैव तत्पर रहते हैं। राव ऐसे जो राजा हैं, ऐसे राजा भाव सिंह संगर को सिंह सोहे, संगर अर्थात संग्राम, वे संग्राम में सिंह की भांति सुशोभित होते हैं। रूपक अलंकार है, संग्राम के सिंह हैं, अर्थात जिस प्रकार वनराज सिंह जहाँ होता है तो उसके सामने सारा पशु बल स्वयं ही नतमस्तक हो जाता है या उसके सामने पशु बल की एक नहीं चलती। ठीक उसी प्रकार संग्राम में सिंह की भांति जब राजा भाव सिंह उतर जाते हैं तो उनके सामने शत्रु पक्ष नतमस्तक हो जाता है या शत्रु पक्ष स्वतः ही नष्ट हो जाता है। जैतवार जगत, वे समस्त संसार को जीत लेने वाले हैं, अपनी तलवार के बल पर समस्त संसार को जीत लेने की क्षमता रखते हैं। करेरी किरवान को, करेरी, करेरी का तात्पर्य है सीधी करना या कठोर करना, दृढ़ करना, किरवान अर्थात तलवार। ऐसा कौन व्यक्ति है जो उनके सामने अपनी तलवार को सीधी तान कर खड़ा हो सकता है या तलवार को कठोरता से, दृढ़ता से लेकर उनके सामने खड़ा हो सकता है। अर्थात उनकी युद्ध वीरता इतनी प्रसिद्ध है कि उनके सामने कोई सीधी तलवार खड़ी तलवार करके खड़ा होने का दुस्साहस तक नहीं करता, कोई भी व्यक्ति उनकी तलवार के सामने नहीं टिक पाता। कहे मतीराम अवलंब राजे धर्म को। मतीराम कवि कहते हैं कि वे केवल युद्धवीर ही नहीं हैं, बल्कि धर्मवीर भी हैं। अर्थात कोई भी काम धर्म के विपरीत नहीं करते, धर्म को प्रश्रय देने वाले हैं, धर्म का, धर्म की रक्षा करने वाले हैं, धर्म का अवलंबन लेकर चलने वाले हैं। अर्थात अधर्मपूर्ण कार्य नहीं करते, ऐसा नहीं करते कि शत्रु पक्ष को मारना है तो हत्यारे बनकर मारते रहें, बल्कि धर्म का युद्ध करते हैं, धर्म के रक्षक हैं, धर्म को प्रश्रय देने वाले हैं, धर्म का अवलंबन लेने वाले हैं। महोदधि मर्जाद मेरु परिमाण को। महोदधि मतलब समुद्र, मर्यादा में वे समुद्र की तरह हैं, मर्यादा के समुद्र हैं। अर्थात जिस प्रकार समुद्र अपनी मर्यादा का उल्लंघन नहीं करता, उसी प्रकार वे महाराजा भाव सिंह भी मर्यादा में रहते हैं, कभी मर्यादा का उल्लंघन नहीं करते। मेरु परिमाण को और सुमेरु पर्वत की तरह वे दृढ़ता से युक्त हैं। उनकी चारित्रिक विशेषताएं बताई गई है कि मर्यादा में वे आ, समुद्र के समान हैं और दृढ़ता में, दृढ़ प्रतिज्ञता, प्रतिज्ञा में वे सुमेरु के समान हैं। मर्यादा में महासागर की सीमा सुमेरु की तरह है, ये भी इसका अर्थ हम कर सकते हैं। कीर्ति की कौमुदी सुछाई छिति छोरनी लो। कीर्ति की कौमुदी, कौमुदी का अर्थ होता है चांदनी। उनकी कीर्ति की जो चांदनी है वह सुछाई, भली प्रकार से छाई हुई है। कहाँ तक? क्षिति अर्थात पृथ्वी के दूसरे छोर तक, प्रांत भाग तक, अंत तक, मतलब एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक, अर्थात दिग दिगंत में उनकी कीर्ति की चांदनी, कीर्ति की सौरभ, कीर्ति की या यश की जो चांदनी है वह छाई हुई है। विमल कलानिधि है कुल चौहान को। वे विमल, विमल का अर्थ है निर्मल, जिसमें कोई कालीमा नहीं है, कोई कलुष नहीं है, कोई दाग नहीं है, ऐसे कलानिधि अर्थात चंद्रमा हैं। चौहान को चौहान कुल के, चौहान वंश के निष्कलुष चंद्रमा हैं। दानी कल्पद्रुम, दान देने में वे साक्षात कल्पद्रुम हैं, कल्प वृक्ष की तरह हैं। अर्थात जिस प्रकार कल्प वृक्ष समस्त इच्छाओं को परिपूर्ण करने वाला होता है, उसी प्रकार वे दान शिरोमणि हैं, वीर शिरोमणि हैं, धर्म शिरोमणि हैं, मर्यादा रक्षक हैं और उसी प्रकार दान शिरोमणि भी हैं। दान देने में साक्षात कल्प वृक्ष हैं, किसी की इच्छा उनके सामने अवशिष्ट नहीं रहती। सुजान मणि भाव सिंह, सुजान जो चतुर पुरुष हैं, ज्ञानी पुरुष हैं, उनमें वे शिरोमणि हैं। ऐसे राजा भाव सिंह भानु भूमि तल को, इस संसार के भानु हैं, सूर्य हैं और दीवान हिंदुआन को, और दीवान शासक हिंदुओं के ऐसे शासक हैं कि जो पृथ्वी पर हिंदुओं की रक्षा करने वाले हैं, पृथ्वी पर हिंदुओं के दरबार में सूर्य के समतुल्य हैं।
पूरे पद में रूपक अलंकार चल रहा है। उन्हें संगर का सिंह कह दिया गया है। संग्राम के सिंह हैं। महोदधि मर्यादा मर्यादा में समुद्र हैं। मेरु प्रमाण में या दृढ़ प्रतिज्ञा के प्रमाण में सुमेरु हैं। कीर्ति की कौमुदी में उपमा अलंकार है कि उनकी कीर्ति की चांदनी क्षिति के आद्यंत छाई हुई है। विमल कलानिधि है कुल चौवान को, यहाँ भी रूपक अलंकार है। चौवान कुल के निष्कलुष चंद्रमा है। चंद्रमा ही कह दिया गया है, चंद्रमा के समान नहीं, स्वयं चंद्रमा ही है। दान में कल्पद्रुम है और भानु भूमि तल को, भूमि तल के भानु है। तो इस प्रकार पूरे पद में रूपक की छटा दर्शनीय है, उपमा अलंकार भी है, अनुप्रास अलंकार है और पदमैत्री अलंकार है। साथ ही राजा भाव सिंह के युद्धवीर रूप, मर्यादा रक्षक रूप, दानवीर रूप, दृढ़ प्रतिज्ञ रूप और साथ ही उनके जो वीर होने के भाव है उसको बताया गया है, दानवीर रूप को बताया गया है, उनकी चारित्रिक विशेषताओं का यहाँ चित्रण किया गया है। और इस प्रकार भाव भाव सिंह राजा जो है वह सभी जो राजागण हैं उनमें शिरोमणि।